गुदा में दर्द होना या लैट्रिन की जगह पर दर्द होना और साथ में जलन रहना बहुत ही सामान्य सी समस्या है। काफ़ी लोग इस तकलीफ से पीड़ित होते हैं। हो सकता है आपको भी कभी ना कभी ये तकलीफ हुई हो, लेकिन बहुत बार इसे हम नज़रअंदाज कर देते हैं और अगर शुरुआत में कोई बहुत ज़्यादा तकलीफ नहीं है या एक दो दिन के लिए ये तकलीफ हमें होती है तो हम इसकी तरफ ध्यान नहीं देते। लेकिन याद रखिए, अगर यही गुदा में जो दर्द की समस्या है कंटिन्यू बनी रहे और बहुत दिनों तक रहे तो ये बड़ी बीमारी का भी रूप ले सकती है। तो क्यों होती है ये तकलीफ? लैट्रिन की जगह पर दर्द क्यों होता है? anal pain का क्या कारण है? anal burning का क्या कारण है? इसको आज हम समझेंगे। साथ ही इसमें कौन-कौन से सिम्टम्स, कौन-कौन से लक्षण आपको दिख सकते हैं और क्या इसका सटीक इलाज कराना चाहिए, इन सभी बातों के बारे में इस वीडियो में विस्तार से बात करेंगे। इसीलिए अगर आपको ये तकलीफ है तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिए, क्योंकि आखिरी में इसका इलाज कैसे करना चाहिए ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। नमस्कार, मैं डॉक्टर शीतल टोंगसे आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ डॉक्टर टोंगसे होम्योपैथी इस युट्यूब चैनल पर। अगर आप भी हेल्थ से रिलेटेड वीडियोस देखना चाहते हैं तो ये चैनल आप ही के लिए है। सब्सक्रिप्शन का बटन है, नीचे दबा दीजिए ताकि नए और अच्छे वीडियो सबसे पहले आप देख सकें। जैसे ही गुदा में दर्द होने लगता है, सबसे पहली बात होती है इसके लक्षण, उसको हमने अच्छे से समझना चाहिए। सो अलग-अलग लक्षण काफ़ी अलग-अलग लोगों में दिख सकते हैं। गुदा में दर्द अलग-अलग तरीके से प्रकट हो सकता है और लक्षण भी व्यक्ति से व्यक्ति भिन्न हो सकते हैं। गुदा में दर्द के साथ-साथ कुछ लोगों को जलन का भी अनुभव होता है, जिसे हम बर्निंग कहते हैं। लैट्रिन की जगह पर बाहरी सतह पे और अंदर से भी बर्निंग होने लगती है, जलन उन्हें होने लगती है। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा सीवियर पेन होता है, जिसे हम तेज और तीखा दर्द कहते हैं, सीवियर पेन। वो बैठ नहीं पाते हैं, चेयर पर बैठ नहीं पाते हैं। कुछ लोगों को खुजली होती है, अंदर से भी खुजली होती है, बाहर से लैट्रिन की जगह के सतह पर भी उन्हें खुजली होती है और ये असहनीय हो जाती है कभी-कभी। कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा असहजता होती है बैठने में और अगर ध्यान न दिया जाए तो आगे चलकर रक्तस्राव भी हो सकता है, यानी ब्लीडिंग हो सकता है या डिस्चार्जेस भी निकल सकते हैं। गुदा का जो दर्द होता है बहुत ज़्यादा पीड़ादायक हो सकता है और व्यक्ति को काफ़ी असहज महसूस हो सकता है। इससे आपकी दिनचर्या भी प्रभावित हो सकती है और इसके कारण सोते वक्त, बैठते वक्त, काम करते वक्त भी आपको दिक्कत महसूस हो सकती है। रूटीन लाइफ के काम करने में भी परेशानियां हो सकती है। तो ये होता क्या है, कौन-कौन सी बीमारियां हैं जिसके अंदर ये हो सकता है, इसे ज़रा समझिए। ये तकलीफ हो सकती है अगर आपको हिमोरॉइड्स की शिकायत है। हिमोरॉइड्स यानी piles, जिसे हम बवासीर कहते हैं सामान्य भाषा में। अगर आपको बवासीर की शिकायत है, ये देखिए इस तरह का बवासीर होता है, अंदरूनी बवासीर, बाहरी बवासीर। इसके बारे में काफ़ी वीडियोज़ है मेरे, आप मेरे चैनल पर Sital Tongase लिखिए, सर्च करिए और piles लिखिए तो ये सारे वीडियोज़ आपको दिख जाएंगे। सो बवासीर एक कारण हो सकता है। दूसरा कारण है anal fissure. Fissure यानी वहाँ पे क्रैक हो जाती है। fissure के ऊपर भी मेरे काफ़ी वीडियोज़ है, वो भी आप देख सकते हैं।
सो हिमोरॉइड्स है, anal fissure है, प्रोक्टाइटिस है, या फिर anal abscess है, वहाँ पर कोई फुंसी आ जाती है, पस वहाँ पे भर जाता है, या फिर सेक्सुअली ट्रांसमिटेड कोई इन्फेक्शन अगर है तो उस वजह से भी आपको ये तकलीफ़ें हो सकती है। हर्पीज़ हो सकता है, गनोरिया हो सकता है, या इन्फ्लामेटरी बॉवेल डिसीज़ जिसे हम आईबीडी कहते हैं, या फिर कॉन्स डिसीज़ या अल्सरेटिव कोलाइटिस, ऐसे काफ़ी सारी बीमारियां हैं जिसमें आपकी लैट्रिन की जगह पर खुजली हो सकती है, लैट्रिन की जगह पर दर्द हो सकता है, और इसीलिए इसे बहुत ही लाइटली नहीं लेना चाहिए। अब इतनी सारी बीमारियों के नाम सुनने के बाद शायद डर दिमाग में आ जाए कि भाई अभी करना क्या है, काफ़ी दिन से मैं परेशान हूँ तो करना क्या है। तो सबसे पहले है इसे समझना। दो तीन सवाल इसमें बड़े ज़रूरी होते हैं। ये कितने दिनों से आपको है, कितने इंटरवल के बाद आपको हो रहा है, इसकी सिवियरिटी कितनी है, इन सब बातों को नोट डाउन कीजिए, आपके पास लिख कर रखिए ताकि आप जब चिकित्सक के पास जाए, डॉक्टर के पास जाए तो उन्हें बता सके। तो डॉक्टर दो चीज़ें करेंगे, आपके सिम्टम्स जो आप बता रहे हैं उन्हें नोट डाउन करेंगे, उन्हें समझेंगे और साथ में ज़रूरत पड़ी तो आपको चेक भी करेंगे और उसके हिसाब से निदान होगा कि आपको बीमारी कौन सी है। आप खुद भी एक अंदाज लगा सकते हैं कि piles है, fissure है या फिस्टुला है। उसके ऊपर मेरा सेपरेट वीडियो है, ये देखिए piles, fissure और फिस्टुला में क्या फ़र्क है, इसे आप घर पर ही समझ सकते हैं। लेकिन खुद के मन से डायग्नोसिस नहीं करना है, खुद के मन से कोई ट्रीटमेंट भी नहीं करनी है। आप मुझसे भी कंसल्टिंग कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर मैंने नीचे दिया है, मेरे व्हाट्सएप पे आप व्हाट्सएप कीजिए, मैं आपसे बात करूंगा। इस बीमारी को समझना बड़ा ज़रूरी है। सो सबसे पहली स्टेप क्या है, क्या हुआ है इसे समझना, जिसे हम कहते हैं डायग्नोसिस करना। सो पहला काम है डायग्नोसिस करना। दूसरा काम लाइफस्टाइल में परिवर्तन करना, ये जिस वजह से हुआ है उस कारण को समझना और उसे निकालना। सो अगर आपको piles की समस्या है तो क्या लाइफस्टाइल में आपने चेंजेस करने चाहिए, मेरे काफ़ी वीडियोज़ है, आप देखिए। piles के बारे में समझिए, जानिए, ताकि आप खुद भी मैनेजमेंट कर सके, क्योंकि ज़्यादातर ये जो बीमारियां होती है ये लाइफस्टाइल डिसऑर्डर्स होती है, हमारे खाने पीने के बदलाव से ये हो जाती है, या फिर यूँ कहें कि हम अगर हमारे डाइट में परिवर्तन करें, हमारे रहन सहन में थोड़े से बदलाव करें, तो इससे हम पूरी तरह से ठीक हो सकते हैं। सो क्या वो सिंपल सिंपल बदलाव है? सबसे पहला काम तो है फाइबरस फूड ज़्यादा से ज़्यादा खाइए, जिसमें बहुत ज़्यादा फाइबर्स है ऐसी चीज़ें ज़्यादा खाइए। आप फल ज़्यादा खाइए, हरी पत्तेदार सब्जियां ज़्यादा खाइए। और एक बात याद रखिए, पानी आपको अच्छे से पीना है, पानी की कमी शरीर में नहीं होनी चाहिए। जब लोगों से मैं काफ़ी बार पूछता हूँ तो मुझे ये समझ में आया है कि जो ऐसे लोग हैं जो काम में व्यस्त हो जाते हैं और भूल जाते हैं पानी पीना, ऐसे में उनकी शिकायत बढ़ सकती है और इसीलिए पानी अच्छे से आपने पीना चाहिए। नियमित रूप से आपने एक्सरसाइज करनी चाहिए, नहीं कुछ तो कम से कम 30 से 40 मिनट आपने वॉक भी कर लिया तो आपका डाइजेशन भी अच्छा रहेगा।
याद रखिए, piles fissure fistula की समस्या पूरी तरह से ठीक हो सकती है। होम्योपैथी में बहुत अच्छे मेडिसिन है जिससे आप पूरी तरह से स्वस्थ हो सकते हैं, बिना ऑपरेशन के भी ठीक हो सकते हैं। ऐसे काफ़ी पेशेंट्स के अनुभव मेरे साथ है जो बिना ऑपरेशन भी ठीक हुए हैं। सो याद रखिए, इसे समझना है, लाइफस्टाइल में चेंजेस करने हैं और दवाई लेना है। ये तीन बातें अगर आप ध्यान में रखेंगे तो इस बीमारी से पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अपने दोस्तों तक भी इसे ज़रूर शेयर कीजिए। सो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।